दोस्तों, आजकल भागदौड़ वाली जिंदगी के चलते और गलत खाने पीने की आदत के चलते पेट खराब होना, पेट पूरी तरह साफ न होना, कब्ज की प्रॉब्लम होना नॉर्मल है। हमारे शरीर की डाइजेस्टिव सिस्टम के चलते शरीर के दूसरे पार्ट्स को एनर्जी मिलती है, इसलिए हमें जब भी पेट या फिर डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है तो इसका डायरेक्ट इफेक्ट शरीर के दूसरे अंगों जैसे कि किडनी, लीवर, हार्ट, पैनक्रियाज, फेफड़े, हड्डियों और त्वचा पर दिखाई पड़ने लगता है। इसलिए सही डाइट लेने के साथ साथ पेट अच्छी तरह से साफ होना भी बहुत ही जरूरी है। जिन लोगों का शरीर सुबह अच्छे से साफ नहीं होता या फिर जिन्हें अक्सर कब्ज की दिक्कत रहती है, तो ऐसे में खाए हुए भोजन का कुछ अवशेष हमारी आंतों में रह जाता है, जो धीरे-धीरे सड़कर शरीर में गैस और एसिड की मात्रा को बढ़ाने लगता है। पेट पूरी तरह साफ नहीं होने की वजह से पूरे दिन शरीर में थकान और भारीपन महसूस होता है, जिसके कारण हमें लगातार आलस आता रहता है और काम में बिल्कुल भी मन नहीं लगता। पेट साफ नहीं होने की वजह से हमें भूख भी नहीं लगती है। आपको मैं आज कब्ज का आयुर्वेदिक इलाज बताऊंगा, घरेलू नुस्खा बताऊंगा और साथ साथ आपको कुछ आयुर्वेद के नियम बताऊंगा, जिसे अगर आप फॉलो कर लेंगे तो कब्ज की समस्या आपकी जड़ से खत्म हो जाएगी। तो वीडियो में ध्यान से अंत तक बने रहिए। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपको कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन है या फिर नहीं है। आप अपने स्टूल को देखकर यानी मल को देखकर पता लगा सकते हैं कि कब्ज है या फिर नहीं है। देखिए, अगर आपका जो स्टूल है वो गांठे गांठे से दिखाई देती है, अलग-अलग कठोर गांठें हैं, तो ये खतरनाक कब्ज होती है। ये बहुत ही सीरियस कॉन्स्टिपेशन में आता है। इसके अलावा अगर आपका स्टूल गांठदार और हल्का गीला दिखाई देता है तो भी यह कब्ज की निशानी है। नॉर्मल के लिए स्टूल बेलनकार होना चाहिए या फिर सांप जैसा चिकना है, तो ये दोनों ही तरीके के स्टूल या फिर मल नॉर्मल में आते हैं। अब ये जान लेते हैं कि आखिर ये कब्ज पेट साफ ना होने के क्या कारण होते हैं, ताकि इसका इलाज आप आसानी से कर सको। दोस्तों, कब्ज होने के कारणों में सबसे पहला वजह है गलत खान पान। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो तला हुआ खाना ज्यादा खाना पसंद करते हैं और दिन भर तला हुआ खाना खाते रहते हैं, जिस कारण उनका पाचन तंत्र कमजोर हो जाता है। तला हुआ खाना हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं माना जाता। अगर आप तला हुआ भोजन करेंगे तो आपको कब्ज की प्रॉब्लम होगी ही और साथ ही साथ पेट में गैस बनने की समस्या भी होने लगती है। इसके अलावा नींद पूरी न होना भी कब्ज की समस्या का एक कारण है। कई लोग 24 घंटे में से सिर्फ 4 या 5 घंटे ही सोते हैं। वो अपने काम में इतना बिजी हो जाते हैं कि उन्हें सोने के लिए और अपने शरीर के लिए भी समय नहीं मिल पाता। तो ऐसे में उनका शरीर धीरे-धीरे बीमार पड़ने लगता है। जब तक वो प्रॉपर अपनी नींद नहीं लेंगे तो उनका पाचन तंत्र खराब हो जाता है। उनका पाचन तंत्र अच्छे से काम नहीं कर पाता, जिसके कारण उन्हें कब्ज की समस्या होती है।
इसके अलावा डेली रूटीन में शारीरिक काम, एक्सरसाइज ना करना भी शामिल है। दोस्तों, कई लोग ऐसे होते हैं जो शारीरिक काम, व्यायाम नहीं करते, जिसकी वजह से उनकी पाचन शक्ति कमजोर होने लगती है, जिस कारण उनका खाना अच्छे से नहीं पचता और उन्हें कब्ज की समस्या उत्पन्न होने लगती है। इसके अलावा दोस्तों, पानी की कमी। बहुत से लोग होते हैं जो पानी बहुत ही कम पीते हैं, शरीर की जरूरत के अनुसार पानी नहीं पी पाते हैं। पानी पर्याप्त मात्रा में ना पीने की वजह से भी कब्ज की समस्या होती है, तो पानी का खास ध्यान रखें। इसके अलावा धूम्रपान, शराब, गुटखा आदि का सेवन करने से भी आपके शरीर में कब्ज की प्रॉब्लम हो सकती है। सही समय पर शौच न जाना, शौच को रोक कर रखना भी कब्ज का कारण हो सकता है। चलिए, अब तो आप जान लिए कि कब्ज क्यों होता है, कब्ज का पहचान कैसे कर सकते हो, और अब जानते हैं कि कब्ज का इलाज आप घर पर कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहला जो इलाज बता रहा हूं, इसे हर उम्र के लोग फॉलो कर सकते हैं। इससे आपकी कब्ज की समस्या तो दूर होगी ही होगी, साथ ही साथ शरीर को ताकत भी मिलेगी। थकान, आलस, कमजोरी, हाथ पैर में दर्द, जोड़ों में दर्द, पाइल्स यानी बवासीर की समस्या में भी ये फायदेमंद होगा। तो यहाँ पर आपको अंजीर और किशमिश का सेवन करना है। अंजीर किशमिश के साथ साथ उसके पानी को भी पीना है। ये बेहद ही लाभकारी होता है कब्ज के लिए। आपको क्या करना है, रोजाना दो अंजीर और 10 से 15 किशमिश को एक कप पानी में 4 से 5 घंटे के लिए भिगो कर रख देना है और रोजाना सुबह के समय पानी सहित इसका सेवन कर लेना है। इसे चबा चबा कर आराम से खा लेना है। अंजीर और किशमिश में दोस्तों डाइटरी फाइबर की मात्रा ज्यादा होती है, जिससे पाचन मजबूत होता है और स्टूल जो है ना वो सॉफ्ट होता है और कब्ज में तुरंत राहत मिलती है। सुबह के समय इसके इस्तेमाल से न सिर्फ हमारा पेट साफ और डाइजेशन इंप्रूव होता है, बल्कि दिन भर शरीर में अच्छी एनर्जी बनाए रखने के लिए भी काफी उपयोगी माने जाते हैं। इसके अलावा क्या करना है, सुबह जब भी आप उठो, बासी मुंह बगैर कुल्ला किए डेढ़ से दो गिलास गुनगुना पानी पी लीजिए और इसके अलावा भी दिन भर में पानी की कमी ना होने दें। सुबह खाली पेट अगर चाय पीते हो तो चाय का सेवन मत कीजिए। बहुत से लोग क्या करते हैं, सुबह उठते ही खाली पेट दूध वाली चाय पी लेते हैं, जो कि हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। ये पेट में गैस, एसिडिटी की समस्या को पैदा करती है। अगर आपको चाय पीना ही है तो आप ग्रीन टी पी लीजिए या फिर हर्बल टी पी लीजिए, ये आपके शरीर को फायदा देगा, लेकिन दूध वाला चाय भूल कर भी मत पीजिएगा, इससे बहुत नुकसान पहुंचता है। सुबह सुबह जैसे मैंने आपको बताया कि गुनगुना पानी पीना है, आप बासी में गुनगुना पानी पियेंगे ना तो इससे आपका पेट अच्छे से साफ हो जाएगा। पानी सुबह पी लेंगे तो आप देखेंगे कि 10 से 15 मिनट में आपको प्रेशर बनना शुरू हो जाएगा और इससे पेट आपका अच्छे से साफ होगा, मल त्यागने में भी आपको आसानी होगी। इस तरह पानी का खास ख्याल रखेंगे। सुबह सुबह खाली पेट चाय नहीं पियेंगे तो आपके पेट की जितनी समस्याएं हैं वो धीरे धीरे खत्म होने लगती है। अब मैं आपको दूसरा उपाय बताता हूँ। पहले उपाय जिसमें आपको अंजीर और किशमिश का सेवन करना है और साथ साथ में पानी पीने का ख्याल रखना है। इसके साथ साथ जो दूसरा उपाय बता रहा हूँ, इस उपाय का भी आप पालन कर सकते हैं। इस उपाय को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा दोस्तों जीरा। जीरा हमारे पेट में डाइजेशन को दुरुस्त करता है या पेट में पाचक रस को बढ़ाता है, जिससे हमारा डाइजेशन इंप्रूव होता है।
तो यहाँ पर एक चम्मच की मात्रा में हम जीरा लेंगे। अगली चीज हम जो लेंगे वो है दोस्तों सौंफ। सौंफ भी हमारे पाचन एंजाइम्स को बढ़ाते हैं, हमारे डाइजेशन को इंप्रूव करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक चम्मच की मात्रा में सौंफ ले लेंगे। अब हम यहाँ पर लेंगे अजवाइन। दोस्तों जब भी कोई पेट से जुड़ी कोई समस्या होती है, चाहे वो गैस हो या पेट फूलने की समस्या हो, बार बार पेट में दर्द हो, कब्ज हो या फिर अपच की समस्या हो, तो अजवाइन इसमें बहुत फायदेमंद है। इसलिए बहुत सारी ayurvedic मेडिसिन में भी अजवाइन का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर क्या करना है, एक चम्मच की मात्रा में हमें अजवाइन लेना है। हमने एक चम्मच जीरा लिया है, एक चम्मच लिया हुआ है सौंफ और एक चम्मच ले लिया है अजवाइन। अब हम फिर लेंगे ब्लैक साल्ट यानी कि काला नमक। यहाँ पर आपको काला नमक का इस्तेमाल करना है। काला नमक हमारे पाचन शक्ति को बढ़ाने का काम करता है। अब क्या करना है, आपको इन चारों चीजों को ले लेना है। तो सबसे पहले आपको अजवाइन और जीरे को तवे पर ड्राई रोस्ट कर लेना है। आपको बिल्कुल हल्के आंच में इसे भून लेना है, लगभग डेढ़ से दो मिनट तक भून लीजिएगा। भूनना सिर्फ आपको अजवाइन और जीरा को ही है, सौंफ को नहीं भूनना है, ध्यान रखिएगा। भूनने के बाद जब ये ठंडा हो जाए तो भुने हुए जीरे अजवाइन को सौंफ के साथ मिलाकर, काला नमक के साथ मिलाकर इसका पाउडर तैयार कर लेना है। यहाँ पर काला नमक आपको आधे चम्मच की मात्रा में ही लेना है, ध्यान रखिएगा। पाउडर जब ये बन जाए तो इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लीजिएगा। इसे आप लगभग एक से डेढ़ महीने तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और इसका सेवन कर सकते हैं। आप ज्यादा क्वांटिटी में घर पर बना लीजिएगा। चलिए अब क्या करना है, इसका सेवन कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले आधा चम्मच इस पाउडर का लेना है, फांकी लेना है और ऊपर से एक कप गुनगुना पानी या फिर सादा पानी पी लेना है। ठंडा पानी नहीं लेना है, ध्यान रखिएगा। सुबह एक खुराक ले लीजिए और दूसरा खुराक आपको लेना है रात को सोने से पहले। रात को जब भी डिनर करते हो, खाना खाते हो, तो रात के खाना के आधे घंटे पहले आपको इस तरह आधा चम्मच इस पाउडर का लेना है और ऊपर से एक कप गुनगुना पानी पी लेना है और इस तरह आपको दिन में दो बार सेवन करना है। खाना खाने के आधे घंटे पहले इसे ले सकते हैं या फिर खाना खाने के एक घंटे के बाद भी इसे लिया जा सकता है। लगातार इस पाउडर का सेवन 30 दिनों तक कीजिएगा। पुराने से पुराने कॉन्स्टिपेशन, कब्ज की समस्या जड़ से तो ठीक हो जाएगी ही, साथ ही साथ पेट से जुड़ी कोई भी समस्या आपको नहीं होगी। अगर शरीर में मोटापा बढ़ा हुआ है, वे लोग भी इस रेमेडी का सेवन कर सकते हैं। इस रेमेडी का सेवन करने से मोटापा आपका कम होगा। साथ साथ में जिनको डायबिटीज है, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, वे लोग भी इस रेमेडी का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में जो रेमेडी बताई गई है पूरी तरह से नेचुरल है। इसका सेवन आप कीजिए और कब्ज से, पेट से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा पाइए। उम्मीद है आपको ये वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। धन्यवाद।